या बिल्कुल, जय हिंद मेरे बच्चों, जय हिंद जय हिंद जय हिंद जय हिंद। या रेणु कंवर, सतीश, योगेंद्र कुमार, योगेंद्र और नीतेश और पूजा, मीना, सतीश एंड योगेंद्र और मुकेश और वीरेंद्र कुमार, रेणु सामरिया है बिल्कुल, या टीना है, टीना है, सतीश धाकड़ है, धाकड़ है, या मुकेश, या बिल्कुल दिलीप, उधर से देखो कहीं वहाँ, याद, या बिल्कुल आपको नमस्कार जितेंद्र भाई, सोनू जी, प्रमोद जी, दिलीप, मुकेश, मानवी, प्रतीक, पूजा, टीना, आप लोग मुझे पता नहीं आप लोग उधर तन्मय वगैरह, आपको तन्मय और चतुर सिंह, मनोहर कुंडी, छोटू सिंह, सुभाष और बेंद सिंह, वीरेंद्र कुमार शर्मा और मानवी और छोटू सिंह, किशन, कृष्ण और कमलेश मीना, छोटू सिंह सोढ़ा, या आप सबको नमस्कार मित्रों। बिल्कुल आप आ जाइए यहाँ पर। अब देखो आज, आ देखो दिलीप जानवा जो है वो तो झीलों की नगरी से, वाह, उदयपुर से कर रहे हैं। ओके, नमस्कार आपको। और मनोज, मनोज है, जगदीश मीना है, अमित चौधरी है, प्रियंका मीना बिल्कुल ठीक। देखो प्रियंका मीना अपने बच्चे के साथ में, प्यारे बच्चे के साथ, बहुत फोटो के साथ है। रेणु, प्रदीप जरेडा और रेणु राम गुर्जर और हेमराज और रेणु कमर राव कंवर, देवेंद्र और प्रदीप। बस मित्रों, आज हम लिंग पर बात करेंगे। ये प्रकृति का लिंग और भाषा का लिंग बिल्कुल अलग अलग है। प्रकृति में स्त्रीलिंग पुल्लिंग है, दो हैं। संस्कृत में तीन थे, एक नपुंसक लिंग भी था। वो नपुंसक लिंग वो सर वो सब या तो पुल्लिंग बन गया या स्त्रीलिंग बन गया। और ये हिंदी का मसला, आप तो हम तो सब आप, मातृभाषी हैं हिंदी के, हिंदी को बोलते हैं, इसलिए हमारे लिए तो ज्यादा झंझट नहीं है। फिर भी समझने की दृष्टि से बहुत झंझट है, वरना हिंदी के लिंग की संरचना को समझना बहुत कठिन है, बहुत कठिन है। जब मैं, मैंने बताया था आज से बावन वर्ष पहले मैं अमेरिकन्स को पढ़ाता था हिंदी, उनको हिंदी पढ़ाता था। और जब उन्होंने पूछा सर ये पुल्लिंग कैसे, ये स्त्रीलिंग कैसे, उनका सब ये पंखा है, ये पंखा कैसे, पंखा पुल्लिंग कैसे है सर, हमको तो कैसे कैसे लग, पता लगाएं कि ये पंखा पुल्लिंग है, इंग्लिश में तो कुछ होता नहीं, फैन फैन है यहां पर तो, लेकिन हमारे यहां तो पंखा चल रहा है। तो बिल्कुल बिल्कुल आप हिंदी के स्टार लगवा के, बिल्कुल हिंदी के स्टार लगा के साथ आप आएंगे तो हम स्वागत करेंगे, आपको मिठाई खिलाएंगे। या नियम नहीं है, बिल्कुल सब नियम नहीं है, लेकिन हमें झंझट नहीं है रेणु सामरिया। क्यों?
क्योंकि हमारे मातृभाषी हम हैं और वाक्य बनाएँगे तो वाक्य से पता लग जाएगा ये कौन सा है। बिल्कुल, इसलिए हमें ज़्यादा झंझट नहीं है। लेकिन फिर भी कुछ चीज़ें बताओ। और मेरी एज क्यों बताऊँ भाई दिलीप जानवा? आ, मेरी एज क्यों बताऊँ? आ, तुम अपनी एज बताओ। जो तुम्हारी एज है बस उस एज से थोड़ी सी दो साल ज़्यादा मेरी, और क्या बात है बस। ये देखो देखो मेरी उम्र पूछ रहा है भाई, देखो उम्र पूछ रहा है भाई, देखो मेरी, देखो पुल्लिंग और स्त्रीलिंग। एक तो देखो शब्द को देखो, पू के ऊपर भी बिंदी है और इसके भी है। यह है पुंस, यह है पुंस और लिंग, पुंस और लिंग है, और यही स लय को देख करके लय बन जाता है। और पुंस का पू की बिंदु है ही, और ये लिंग की लिंग की बिंदी है, इसलिए हम लोग हम लोग सामान्यतः पुल्लिंग कई जगह जो है हम बोलते हैं, या रेणु सामरिया हम लोग बोलते हैं, हिंदी बोलते हैं, इसलिए हमें झंझट नहीं होगा। फिर भी भाषा और प्रकृति उसको ध्यान में रखना पड़ेगा। देखो हिंदी में दो लिंग है, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग। संस्कृत का नपुंसक लिंग पुल्लिंग या स्त्रीलिंग में बट गया। लिंग का कोई स्पष्ट नियम नहीं, प्रयोग पर निर्भर। प्रयोग जानते इसलिए है। अकारांत पुल्लिंग, देखो हमारे कुछ शब्द अकारांत है। घर, देव, मनुष्य, संगीत, पतंग, पलंग, कैसे पता लगोगे? घर बन रहा है, जो है देव, जो है देव, हमारे घर देव आ गया। मनुष्य अच्छा है, संगीत अच्छा है, पतंग अच्छा है, पलंग अच्छा है, अच्छा है, पहचान लिया, सब पुल्लिंग है। अब देखो ये स्त्रीलिंग है, वो ये सब अंत में अकारांत मीन्स अंत में ए है, यहाँ ए ए है, वह में ए है, मनुष्य में ए है, ए, और यहाँ भी ए, ये रहा है, ये रहा है। अब नाव अच्छी है, पतंग अच्छी है, खाट अच्छी है, और चमक अच्छी है, सनक अच्छी है, और दीमक अच्छी है। ये सब अंत में ए है, इसके भी अंत में है, ये सब पुल्लिंग है, ये स्त्रीलिंग है। बताओ कैसे पढ़ाओगे किसी बच्चे को, कैसे पढ़ाओगे? और देखो आकारांत, ये आकारांत, आक्रांत नहीं, आकारांत अंत में आ रहा है। देखो झंडा, झंडा अच्छा है, घड़ा अच्छा है, लड़का अच्छा है, मटका अच्छा है, करेला अच्छा है, झुमका अच्छा है, लोहा अच्छा है, मूँगा अच्छा है, गुस्सा अच्छा है। और ये देखो आ, दवा अच्छी है, मात्रा अच्छी है, लता अच्छी है, भाषा अच्छी, कविता अच्छी, पूजा अच्छी, विधवा अच्छी है, विद्या अच्छी, दया अच्छी है। लो, इन सब के अंत में क्या है? आ, और इसके अंत में भी आ, यानी आकारांत पुल्लिंग भी होते हैं और स्त्रीलिंग भी होते हैं। और देखिए छोटी, ये देखो छोटी कवि, कवि अच्छा है, रवि अच्छा है, रवि सूरज, हरि, हरि अच्छा है, हरि बंदर और ईश्वर, हरि अच्छा है। या ये देखो मुनि अच्छा है, शशि अच्छा है, घी अच्छा है, ये तो छोटी तक थे और ये बड़ी वाले, घी अच्छा है, मोती अच्छा है, पानी अच्छा है, हाथी अच्छा है, दही अच्छा है। और ये देखो ये छोटी स्त्रीलिंग है, नीति अच्छी है, पंक्ति अच्छी है, प्रस्तुति अच्छी है, और प्रतीति अच्छी, प्रीति अच्छी, रात्रि अच्छी, जाति अच्छी है। और इसके बाद में ये बड़ी की मात्रा, रोटी अच्छी है, झंडी अच्छी है, घड़ी अच्छी है, मटकी अच्छी है, देवी अच्छी है, पंखी अच्छी है, नाली अच्छी है। समझ रहे हैं आप? तो जब उन्होंने उन्होंने बताया सर हम बताओ कैसे स्त्रीलिंग और पुल्लिंग पहचानो, कोई नियम बताओ। काफी इधर उधर मैंने व्याकरण तब पढ़ी, बात पुरानी बात है। या उसके बाद ये प्रमोद अच्छी है, ये प्रमोद अच्छी है कैसे हो गया? प्रमोद अच्छी है, प्रमोद अच्छी है, प्रमोद अच्छा है, हैं? प्रमोद बच्ची का नाम तो थोड़े ही भाई। जय हिंद सर, बिल्कुल यही है इसका नियम। तो सर तो रे, जो रेणु कंवर यही। अब देखो उकारांत के देख लो और देख लो आप, मधु, मधु शहद, मधु अच्छा है, केतु झंडे को कहते हैं अच्छा है, आँसू अच्छा है, वपु शरीर को कहते हैं, वपु अच्छा है, भानु सूरज को कहते हैं, गुरु अच्छा है, साधु अच्छा है, लड्डू अच्छा है, बड़ाऊ और राहु अच्छा है। और ये देखो धेनु, धेनु अच्छी है, गाय, गाय अच्छी है, या और वधु, वधु अच्छी है, बड़ाऊ, और बहू अच्छी है, और भ्रू भौहें अच्छी है, और लू लग गई और जू चल रही है। लो आप देखिए, या बिल्कुल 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 आप पूजा मीना आप आएँगे, बिल्कुल आएँगे। एक को थोड़ी लगाइए, एक को थोड़ी लगाइए, आधी एकेडमी भर जाती है परिष्कार से। या अरे आप प्रमोद लड़की है तो <laughs> लड़की है तो प्रमोद अच्छी है, फिर तो फिर तो प्रमोद अच्छी है। यास तो जीवन के उस जहाँ दर्द भरा लिखने या मौन होकर रहने से नहीं कोशिश करता हूं, माना लिखने से सुकून जरूर मिलता है। अच्छा आ, तकलीफ दुगनी हो जाती, मुझे ज्ञात हो गया कि मेरे तमाम ठीक। आकारांत पुल्लिंग स्त्रीलिंग देखो सही आप। अब इसका मतलब क्या सोचा इनसे? स्त्रीलिंग और पुल्लिंग अकारांत भी होते हैं, आकारांत भी होते हैं, छोटी ई भी होती है अंत में, बड़ी भी होती है, छोटा ऊ भी होता है और बड़ा ऊ भी होता है। ये देख लिया ना आपने सबने। अब इसके आधार पर फैसला हो नहीं सकता, लेकिन प्रयोग के आधार पर होगा। और मैंने प्रयोग क्या किया, अच्छा है अच्छी है, बताया ना आपको, अच्छा है अच्छी है, प्रयोग करके तो बताया, इसलिए सब अच्छा हो गया। अब देखो आप, कुछ शब्द हमेशा पुल्लिंग में ही प्रयुक्त, लो, और इनके स्त्रीलिंग हो, होता ही नहीं। देखिए ये देखिए उल्लू, उल्लू, उल्लू अच्छा है। अब उल्ली होती है प्रकृति में, उल्ली भी होती है, लेकिन हम जानते ही नहीं, हमको देख जैसे दिखाई देते हैं। उल्लू को पास में तो रहता नहीं, जो पास में रहता है ना, बिल्ली पास में रहती है तो बिल्ली का बिलाव होता है, कुत्ता पास में रहता है तो कुत्ता होता है और कुतिया होती है।
चिड़ी को चिड़ा भी कह सकते हैं, ये चिड़ी और चिड़ा पास में रहते हैं, लेकिन फिर ज़्यादा पता नहीं रहता। कबूतर का कबूतरी थोड़ा सा मुश्किल है पहचानना, इसलिए देखो तो उनका छोड़ो रे, उल्लू, सबको उल्लू बोल दो, सब उल्लू हैं। खरगोश है, खरगोशी भी होती है, ये सब पुल्लिंग है। पक्षी लो, बड़ी की मात्रा है, पक्षी स्त्रीलिंग है पुल्लिंग है? पुल्लिंग। पक्षी उड़ रही है या पक्षी उड़ रहा है? उड़ रहा है। वाक्य में पहचान करके देखो। या देखो भाई, मैं पहले तो विष्णु कुमार शर्मा आ, या इनको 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 नमस्कार कर लूँ, ये सब अच्छे हैं। श्रीपाल मीना है, अनूप सिंह है, शोपत योगी है, राज मीना है, मनोज शर्मा है। अब की बार यूपी और राजस्थान दोनों पुलिस एकेडमी बनेगी। यस यस यूपी, बिल्कुल बिल्कुल सही मनोज मनोज। यस, वाक्य के वाक्यों में कभी कभी कंफ्यूज होता है, कोई बात नहीं, अभी एक बार पढ़ा ना, फिर दोबारा और करेंगे, अभी तो टेस्ट करेंगे। आपने जो नंबर बताए जी उसमें उसमें बुक मंगवाई थी। अच्छा, एनीवे, किंग अशोक पूजा और राजन मीना और विक्रम सिंह, राम सिंह, कृष्ण कुमार, सोम बिश्नोई और सुनील बिश्नोई, राम गुर्जर, विक्रम सिंह और प्रिया पीयू और पूजा मीना और या सोजा जितेंद्र सिंह, कृष्ण कुमार और पूजा मीना यास और इसका प्रदीप जरेडा। ओके, खरगोशनी, अच्छा हाँ प्रदीप जरोड़ा, तेने खरगोशनी जरूर देखी है ना। रजनीश लेगा, कृष्ण कुमार, दिलीप और संजय शर्मा और अभय सिंह। यास, आप सबको, हेमराज, ओम प्रकाश, ओम प्रकाश कुमावत और मैथ्स बाय राकेश वर्मा, बिल्कुल ठीक, और पूजा मीना और सुनीता जाट और रामावतार शर्मा, सबको सबको ठीक। ओके, <clears throat> अब देखो, मच्छर अच्छा है, गेंडा अच्छा है, देश अच्छा है, दही अच्छा है, तोता अच्छा है, मनुष्य अच्छा है, भेड़िया अच्छा है, गीदड़ अच्छा है, कौवा अच्छा है, पानी अच्छा है, घी अच्छा है, गुस्सा अच्छा है, दांत अच्छा है। ये सब क्या है? पुल्लिंग। इनका स्त्रीलिंग होता ही नहीं। पानी का और कुछ नहीं होता, भेड़िया का भेड़ी नहीं, गीदड़ी नहीं होता, कव्वी नहीं होता, तोती नहीं होता, और ये गेंडी नहीं होता, मछली नहीं होता, ये सब होता ही नहीं, गुस्सी नहीं होता। ओके, नित्य स्त्रीलिंग शब्द देखिए आप, इनका पुल्लिंग ही नहीं होता। भाषा में देखो क्या है, जिसको जो बोल दिया बोल दिया एक बार, बाकी सब लोग कुछ शब्द हमेशा स्त्रीलिंग में प्रयोग होते हैं। ये देखो, संतान, संतान अच्छी है, उसके दो लड़के हैं भाई, उसकी दोनों संतान अच्छी है। लो बताइए, या दोनों थ्री डी होलोग्राम के बारे में व्हाट्सएप पर रिप्लाई नहीं आया। अच्छा ओके, मैं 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 चेक करता हूं, देखे मैं चेक करता हूं, देखे देखो संतान अच्छी है, कोयल अच्छी है, कोयल अच्छा नहीं, मक्खी, मक्खी का पुल्लिंग होता है, मक्खा होता है, लेकिन मक्खी बोलते हैं, उस मक्खा को मक्खी बोलते हैं। ये देखो सवारी तो बहुत ही इंटरेस्टेड है। देखो कंडक्टर कहता है, ड्राइवर को कहता है रुको रुको रुको, दो सवारी आ रही है और आ रही है दो सवारी और आ रहे दो लड़के।
अगर लड़का कहेगा तो दो लड़के आ रहे हैं, उनका ठहर भाई ड्राइवर ठहर, दो सवारी आ रही है। आप बताइए, सवारी शब्द स्त्रीलिंग है, भले वो किसी के साथ काम हो। या या ये देखो जितेंद्र चौधरी है और दिनेश है, रेणु सामरिया है, हेमराज गुरु, चंद्रपाल सिंह, अनूप सिंह, शारदा चौधरी, ये सब सब पुलिस सब इंस्पेक्टर बनेंगे। मैना मैना देखो, मैना बोल रही है, लोमड़ी अच्छी है, छाछ अच्छी है, मकड़ी का मकड़ा नहीं होता, मकड़ा नहीं होता ना, सब मकड़ा को भी होता है, मकड़ा होता है, उसको मकड़ी बोलते हैं। तितला होता है, बोलते तितली है। छिपकला होता है, बोलते छिपकली है। मिठास अच्छी है, तो अब मिठास तो देखो कोई कोई स्त्री ना पुरुष, मिठास तो भाववाचक संज्ञा है, लेकिन है तो संज्ञा ना, भाववाचक संज्ञा भी या तो स्त्रीलिंग है और पुल्लिंग है। गुस्सा, गुस्सा भाववाचक संज्ञा पुल्लिंग है। अब बताओ गुस्सा पुल्लिंग कैसे हुआ और मिठास स्त्रीलिंग कैसे हुई? भगवान जाने। सब नपुंसक लिंग थे संस्कृत में, उनको किसी को किसमें डाल दिया और किसी को किसमें डाल दिया। मिठास अच्छी, चिकनाई अच्छी है, जलन अच्छी हो रही है, जलन हो रही है, लिखावट अच्छी है। और पुलिस सारे मर्द भरे पड़े हैं और सब कहेंगे पुलिस अच्छी है। देखो पुलिस हमेशा स्त्रीलिंग है। कानून अच्छा है, फारसी भाषा का शब्द है कानून, और सेना अच्छी है, और मूछ लो लो पुल्लिंग के यहाँ पर लगी हुई है और मूछ अच्छी है। बताओ मूछ, मूछ बेचारे इसी आधार पे तो वो पुरुष है और उसके आधार पर उसकी मूछ ही स्त्रीलिंग है। भाषा का कोई है मजे के बाद देखो मूछ अच्छी है, दो पुरुष के मूछ और वो अच्छी है, ये देखो मूछ अच्छी है। तो आप सोचिए तो सही क्या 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 हो गया इसको देखो, लेकिन कोई बात नहीं है। जलन हो रहा मुझे, जलन हो रहा मुझे, प्रदीप जरडा जलन हो रहा नहीं, जलन हो रही है मुझे, या जलन हो रहा नहीं। आ, सर आपको आपके दादाजी बहादुर सिंह जी, रेणु कंवर बहादुर सिंह जी ये कहाँ के हैं? रेणु कंवर बहादुर सिंह जी कहाँ के? बहादुर सिंह जी ये ये सुजान प्रेस स्कूल के पास के तो नहीं है? बहादुर सिंह जी क्योंकि मेरे टीचर थे वहाँ पर एक सुजानपुरा स्कूल में थे पहले बहादुर सिंह जी। ओके रेणु कंवर, या देखो लिंग देखो भ्रांतिवश, नाक नासिका संस्कृत स्त्रीलिंग, या तो देखो या नाक नासिका संस्कृत स्त्रीलिंग, देखो नासिका अच्छी है और नाक कट गई और नाक नुकीली है, नाक स्त्रीलिंग है, नाक स्त्रीलिंग है। ओके ये देखो बनियान, बनियान, बनियान अरबी बैनियन है ये स्त्रीलिंग। बताओ बनियान अरबी भाषा का शब्द आया जावट या बस्सी सुजान या ओ हो रेणु कंवर, मैं उनको याद भी कर रहा था। दरअसल मैं आजकल एक जीवनी लिख रहा हूं मेरी, मेरी जीवनी अभी करीब 120 पेज मैंने लिख ली हैं बचपन के, और उसमें सुजानपुरा मैंने उनका नाम लिखा है आपके नाना जी का। अगर वो सांवले रंग के, सांवले रंग के थे, वो सुजानपुरा स्कूल में टीचर थे, अगर ये वे ही हैं या वे ही हैं तो मेरे ख्याल से वो 80 वर्ष से ऊपर के होंगे, या 80 वर्ष से ऊपर के होंगे। अगर अगर रेणु कंवर ये वही बहादुर सिंह जी है तो स्कूल में पढ़ाते थे, सुजानपुरा स्कूल में। मैंने आठवीं कक्षा वहाँ से पास की है। या देखो, बनियान सूख रही है और बनियान फट गई। बनियान सूख रहा है नहीं और बनियान फट गया नहीं। या हाँ दिख रही हो पूजा कौकस, खूब दिख रही हो, अभी आई हो लिखते लगता है तुम। आ, अच्छा बस ही Sujanpura, okay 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 okay. ओ तो बस मेरा प्रणाम उनको, प्रणाम, नमस्कार भी नहीं, मेरा प्रणाम, दंडवत, मेरी दंडवत उनको, उन्हीं के उन्हीं के द्वारा वहीं से बनाए हुए हम हैं, ये उन्हीं का संस्कार मिला, वहीं से पढ़ के आए हैं, हम उनके ऋणी हैं। या पिचासी वर्ष, बस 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 पिचासी वर्ष के, तो आप उनको मेरा प्रणाम कहिएगा और कभी उनकी फोटो दिखाइएगा, अगर कहीं कहीं हो तो आप है, बिल्कुल अच्छा है, ये तो बहुत अच्छी बात है। आ, मैंने उन्नीस सौ बासठ में, बासठ में वहां से एट्थ क्लास पास की थी, बासठ से एट्थ एट्थ क्लास मैंने पास की, फिर पैंसठ से मैंने हायर सेकेंडरी बस्सी से वहां से पास की, ओके, और फिर आगे, ओके। कमीज अरबी, कमीज देखो स्त्रीलिंग, कमीज ढीली है और कमीज मैली हो गई, देखो कमीज स्त्रीलिंग है, ये मैं बता रहा हूं बनियान और कमीज। लोग कमीज को हमारे ये ये वो खास शब्द ला रहा हूं जिनके ऊपर हमारे कंफ्यूजन होता है, कहीं दही खट्टी हो जाती है, और इसलिए बता रहा हूं मैं आपको। या और कमीज मैली हो गई, तो कमीज मैली है, फारसी भाषा अरबी, अरबी का शब्द है कमीज, और इसके स्त्रीलिंग हो गया, और ये अरबी में बनियान है, बनियान और वहां से आया। या बिल्कुल सतीश, सतीश धाकड़ आपके कमेंट आ रहे हैं, सतीश धाकड़ यस, रक्षा का या कक्षाएं तो। अब देखिए कवि शब्द का सही स्त्रीलिंग रूप क्या है, बस अब आ जाइए, बस इस बात, अब तो आपका मामला है, आप जाने कवि। अब ये तो देखो क्या शब्द शुद्धि का सवाल पूछ लिया, इनको सवाल भी नहीं पूछा ना आता। या आपको है सतीश धाकड़ आ रहे हैं आपके कमेंट्स, मुरली पालीवाल गोगुंदा आपको, ओ गोगुंदा बिल्कुल देखा हुआ मेरा पहाड़ के ऊपर है, मुरली पालीवाल बिल्कुल साहब गोगुंदा बिल्कुल। कक्षा का बहुवचन क्या होगा, कक्षा तो स्त्रीलिंग है, कक्षाएं होता है ना, कक्षाएं, यहां कक्षाएं बैठी हैं, चार कक्षाएं बैठी है, है ना, यस। कवित्री बिल्कुल, ये तो टाइप ही कर दिया मुरली ने तो, यस। देखो ये शब्द शुद्धि का प्रश्न, ये शब्द कव और इत्री है, वैसे तो कवि शब्द है, कवि में तो ई आता है, और इसी से कंफ्यूजन हो जाता हमको कि भाई इसमें कवि होना चाहिए, कवि तो है ही, नो, यह है कवयित्री, कवयित्री शब्द है, बिल्कुल कवित्री शब्द है।
ओके, सुंदर शब्द का स्त्रीलिंग क्या है? सुंदर शब्द देखो, सुंदर शब्द का स्त्रीलिंग शब्द बताइए। अब कितने सरल से इनको प्रश्न भी बनाने नहीं आते, और टीचर ग्रेड सेकेंड एग्जाम में हमारे, हमारे ऐसे ऐसे एग्जामिनर्स हैं, उनकी जान को आ जाता है, अरे यार लिंग पर क्या प्रश्न बनाए, किसी से पूछ नहीं सकते, पेपर गुपचुप बनाना पड़ता है, आउट तो कर नहीं सकते, खुद को ज्यादा आता नहीं, तो उनका सुंदर का क्या होता है? तो अब बताओ सुंदर शब्द का स्त्रीलिंग क्या है? सुंदर का स्त्रीलिंग क्या है? सुंदर लड़का और सुंदरी, अ ये कोई है नहीं, सुंदरी अपने आप में है, सुंदर लड़का और सुंदर लड़की, बस वहाँ सुंदरी होता नहीं है। देखो सुंदर तो है विशेषण और सुंदरी, ये देखिए सुंदरी संज्ञा है या फिर भी चलो कोई बात नहीं, जैसा पेपर बनेगा वैसा। हलवाई का स्त्रीलिंग क्या है? हलवाई का स्त्रीलिंग क्या है? या ये तो बिल्कुल ठीक हलवाई का है। रिप्लाई कैसे नहीं दे रहे? रामअवतार गुर्जर, कृष्ण कुमार, संजय, दीकर, श्रीपाल, दिनेश, विजय सिंह, वीरेंद्र और सुनील, मुझे पढ़ाई पढ़ने नहीं दोगे तुम? बाबू सेवरिया और राम गुर्जर, राम कुमारी, और इसमें आपको देखो हलवाइन, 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 ये रहा हलवाइन, ये हलवाइन आप देखिए। ओके बिल्कुल, ये आपका दो दूसरा देखो कितना सरल प्रश्न है। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग और पुल्लिंग दोनों है? राजस्थान देखो एग्जाम है 2010 में, 2018 में। ये एक बहुत प्रश्न है, <laughs> मजे आ गया एग्जामिनर के, उसको ऐसा चीज मिल गई और इसलिए प्रश्न पूछा। अब इसमें बेचारे चक्कर में पड़ जाते हैं बच्चे। कौन सा शब्द है जो स्त्रीलिंग और पुल्लिंग दोनों है? अब बताओ। आ, मिक्रम माधव नगर जयपुर, ओके, विक्रम माधव, अच्छा अच्छा, हमारे विक्रम माधव, ओके। या चार में देखो हार है, ये हार है। तार अच्छा है, तार तो पुल्लिंग ही है, तार। हार दो अर्थों में, एक तो है डिफीट, हार जीत, और एक है हार गहना आभूषण। जो आभूषण है हार अच्छा है, ये तो है पुल्लिंग, ये तो पुल्लिंग है। और हार हो गई यह है स्त्रीलिंग। पराजय, ये जो पराजय के अर्थ में है पराजय, इस अर्थ में तो स्त्रीलिंग है, और जो आभूषण है उस रूप में पुल्लिंग है। निम्नलिखित में कौन सा शब्द स्त्रीलिंग और पुल्लिंग दोनों है?
ऐसा गले का हार और हार पराजय, बिल्कुल सही है। या सुनीता जाट, बिल्कुल सही है। युद्ध में हार होगी और गले का हार अच्छा बिल्कुल सही है। किशोर अशोक कुमार शर्मा, छोटी ई क्यू। तो देखो आगे चलिए, गहना हार और पुल्लिंग हार जीत, राइट। निम्नलिखित में कौन सा शब्द स्त्रीलिंग नहीं है? कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? कक्षा तो समूहवाचक है, सेना की तरह, तो बहुवचन कैसे होगा? या बिल्कुल नहीं, कक्षा और कक्षाएं दोनों होगा ना। आपने पूछा कक्षा एक वचन है क्या, तो यस, कक्षा और कक्षाएं, ये कक्षा बैठी है, कक्षा बैठी है, और कक्षाएं, कक्षाएं बैठी है, ये कक्षा बैठी है और ये कक्षाएं बैठी हैं। ये कक्षा एक वचन, ये कक्षाएं बहुवचन। तो कक्षा नित्य, कक्षा नित्य स्त्रीलिंग नहीं है और नित्य एक वचन नहीं है। कक्षा का एक वचन बनता है और उसका बहुवचन बनता है, यह है प्रश्न। कक्षा तो एक वचन है, लेकिन कक्षा का बहुवचन भी होता है, यह ध्यान में रखने की बात है। ये देखिए दर्द, कौन सा शब्द स्त्रीलिंग नहीं है? दाल अच्छी है, गर्दन अच्छी है और माई, अब माई नहीं है, ये जो है यह कौन सा शब्द स्त्रीलिंग नहीं है? तो माई, माई तो मां के अर्थ में है, और दर्द, दर्द जो है भाई, अगर भाई होगा तो भाई तो पुल्लिंग है, लेकिन यहां माई है और यह दर्द है। अब दर्द हो रहा है, ये क्या पंजाबी में, पंजाबी में बोलते पीर, पीर हो रही है, पी हो रही है। पीर को पंजाबी लोग, दिल्ली तक में भी लोग दर्द हो रही है बोल देते, और पीर तो स्त्रीलिंग है ही उनके, लेकिन वो दर्द को भी स्त्रीलिंग बना देते हैं, क्योंकि दोनों पर्यायवाची पीर और दर्द, इसलिए वो चक्कर में आ जाता है। तार लंबा है, तार लंबी है नहीं, तार लंबा है। या राहुल मीना जी, तार लंबा है, तार लंबी नहीं है, नो। मेरी दाल गल गई, बिल्कुल सही है, दाल बनेगी, माई गई, गर्दन टूट गई, यस। कर्ता के लिंग का पता न होने पर क्रिया कौन सी होती है? ये देखो उत्तराखंड में एक बार आ चुका। अगर मान लो कर्ता का पता ही नहीं हो कि वो स्त्रीलिंग है कि पुल्लिंग है, दरवाजा खटखटा रहा है कोई, <clears throat> अब आपको पता नहीं कोई स्त्रीलिंग, कोई लड़की खटखटा रही है, लड़का खटखटा रहा है, तो आप क्या पूछते हो उससे, कौन खटा खटा रहा है, जा जा देखना कौन आया है, और देखा तो वहां तो लड़की आई है। लेकिन आप, अगर आपको पता नहीं हो कर्ता का, तो कौन सा वचन काम में लेते हो? आप लेते हो पुल्लिंग, पुल्लिंग काम में लेते हो, पुल्लिंग में वचन के अनुसार, यस, पुल्लिंग में यही पूछते हो। या अलमारी अच्छी, बिल्कुल सही है। निम्नलिखित में स्त्रीलिंग शब्द कौन सा है?
या आप मेरी उम्र बहत्तर वर्ष है, बिल्कुल सही है। <laughs> बदमाश, लिख करके पूछ लिया मेरे से, सत्ताईस वर्ष की उम्र और कह रहा बहत्तर वर्ष है। तुम्हारी होगी बहत्तर वर्ष, मेरी सत्ताईस है। हाँ निम्नलिखित में स्त्रीलिंग शब्द कौन सा बताइए? स्त्रीलिंग शब्द कौन सा है? बस ये बस इतना ही बहुत है, इसमें है ही नहीं कुछ ज़्यादा, एक ही पेज बहुत है। लिंग वचन का ज़्यादा इसमें है ही नहीं। या निम्नलिखित में देखो ना प्रश्न क्या है, प्रश्न तो देख लो क्या है। निम्नलिखित में स्त्रीलिंग शब्द कौन सा है? क्या करोगे, नियम तो लागू होता नहीं। अब पानी अच्छा है, दूध अच्छा है, तेल अच्छा है, ठंडाई ठंडाई अच्छा है अच्छी है, वह फोकट के नंबर है, भेजा लगाने की ज़रूरत है। ठंडाई अच्छी है, अब क्या करोगे, एक पेज और दो पेज और चार पेज, पेज बढ़ने से क्या मतलब है? या निम्नलिखित में सदैव स्त्रीलिंग शब्द कौन सा बताओ, जो हमेशा स्त्रीलिंग में काम आता है। ये बताया मैंने। अब वो तो ऐसे जो आए हुए थे ना, ऐसे पिलपिले क्वेश्चन थे कि वो तो आप कोई भी कर देते। मैंने थोड़े से बनाए, थोड़ा सा दिमाग लगेगा आपका, और ऐसे प्रश्न भी आ सकते हैं, आए। या पूजा कॉकस, या नवयुवक तो बिल्कुल जब जब तक बूढ़ा नहीं हो जाऊँगा नवयुवक हूं, या बिल्कुल सही है, बिल्कुल। आप लोग बूढ़ा करोगे तो मैं बूढ़ा हो जाऊँगा और आप कहोगे यस। निम्नलिखित में से सदैव स्त्रीलिंग शब्द कौन सा बताइए? शाबाश शाबाश तन्मय छिपकली। देखो नदी, बुढ़िया, मटकी। नदी, क्योंकि नदी का होता है नद। देखो नदी का नद होता है, नद कहते हैं नाले को, नाला। नदी स्त्रीलिंग और नद पुल्लिंग। और बुढ़िया का होता है बूढ़ा, और मटकी का होता है मटका। तो मटकी का मटका तो आपको मालूम है, और बुढ़िया का बूढ़ा भी मालूम है। नदी का नद जान लेना, नदी स्त्रीलिंग है, नद पुल्लिंग है। हिमनद, बर्फ के नद, हिमनद। तो महानद, यह है महा। निम्नलिखित में से सदैव स्त्रीलिंग शब्द कौन सा है जो हमेशा स्त्रीलिंग में काम आएगा, जिसका पुल्लिंग बनता ही नहीं है? या ये वो ये वो प्रश्न चल रहे हैं जो बिल्कुल आ सकते हैं, आपकी परीक्षा में ये आ सकते हैं। इनके उत्तर देने की स्थिति में आप हो गए तो बस आपका ये चैप्टर तैयार हो गया। आ तो कक्षा भी समूहवाचक है और सेना भी समूहवाचक है। या सतीश जी आप आ रहे हैं, तन्मय जी और गुलाब से दूरचंद, राजन और भगवान और कमलेश और तन्मय, पल्लवी, बाबू सेवरिया, किशन, प्रियंका, राहुल, सुधीर, कमांडो और जीरिधर, राहुल, सीमा, रामावतार, योगेंद्र, सत्यप्रकाश सत्यप्रकाश।
ये पुलिस है, पुलिस देखिए, पुलिस, प्रियंका मनोज, राम गुर्जर, पूजा, रेणु, विजय सिंह, ओम प्रकाश, नरेंद्र, दिनेश, सुधीर कुमार, सब आपके कमेंट आ रहे हैं। सुमन गुप्ता, दिनेश, मधुसूदन, ओम प्रकाश, राम गुर्जर, सोम, सुमन, या इसमें निपात, खाना खाया ही होगा, लड़के ने खाना खाया ही होगा, ही आ गया ना। अरबी और फारसी दो अलग अलग प्रकार की भाषाएँ, या जैसे हमारी राजस्थानी और गुजराती अलग अलग है ना, राजस्थान राजस्थानी अलग है, या हिंदी और गुजराती अलग है, हिंदी और पंजाबी अलग है, एक ही एक ही भाषा से निकली हुई दोनों। अवेस्ता भाषा उनकी माँ है, जैसे संस्कृत से निकली है वैसे अवेस्ता से अरबी भी निकली है और फारसी भी निकली है। पुलिस, पुलिस वाला आ गया, वाला अलग है, पुलिस आ गई, वाला आते ही तो अलग हो गया, पुलिस वाला और पुलिस, बिल्कुल। और आशुतोष, बिल्कुल आप आए हो भी आशुतोष भाई साहब, कमेंट अब दिखेंगे ना जब आप आओगे, आप कमेंट ही नहीं लिखोगे तो क्या होगा। मैं देख रहा हूं काफी समय से आप आशुतोष जी आए नहीं आप, या पुलिस आ गई भागो, या ये देखो पुलिस, अध्यापिका का अध्यापक होता है, बादल का क्या होता है बताओ, बादल का, बादल का स्त्रीलिंग होता है क्या, देखो लिखो, देख बादल का क्या होता है। आ, झुंड का मतलब है समूह, लोगों का झुंड होता है ना, गायों का झुंड है, झुंड यानी ग्रुप। या बिल्कुल मनोज जी, मनोज शर्मा जी, आप यूपी से मनोज शर्मा जी, आपका कैसे नहीं देख रहे हैं। राम गुर्जर, किशन और पूजा कौकस बिल्कुल आपके देख रहे हैं। खाना खाया ही होगा, आसन भूतकाल भी तो हो सकता है, खाना खाया ही होगा, होगा आ गया, होगा तो अनिश्चितता पैदा हो गई राजा। खाना खाया है, खाना खाया है, यह है आसन भूत, खाना खाया होगा, खाया ही होगा, अंदाजा है, या खाया ही है, उसने खाना खाया ही है, यह निश्चितता है, और खाया ही होगा, यह है संदिग्धता। ये देखो बादल का क्या है, बदली, बदली बरस गई सुनीता जाट, यस बादली, बादली नहीं बदली, बदली है, यस ये बदली है। और झुंड का झुंड, झुंड पुल्लिंग है, झुंड खड़ा है, भैंसों का झुंड खड़ा है, भैंस तो है स्त्रीलिंग लेकिन झुंड है पुल्लिंग। भेड़ों का झुंड खड़ा है, हरिणों का झुंड खड़ा है, हरिण स्त्रीलिंग है और झुंड पुल्लिंग है, है ना। देखिए मजे की बात, अध्यापिका। आगे चलो, निम्नलिखित में सदैव पुल्लिंग शब्द कौन सा है, सदैव पुल्लिंग शब्द कौन सा है। और वाच्य के टेस्ट क्यों तुम्हारी कसर रह गई वाच्य के टेस्ट में, एक आध गलती हो गई होगी इसलिए कह रहा है कि वाच्य के टेस्ट और दो दूँगा ना बाद में, अभी तो ऐसे ऐसा थोड़े पिंड छोड़ दूँगा आपको, सारे टेस्ट दूँगा, जो जो पढ़ा रहे हैं टॉपिक्स उनके धीरे धीरे टेस्ट आएँगे, टेस्ट दोगे आप या, इसलिए आप चिंता मत कीजिए, टेस्ट बना रखे मैंने।
या रामजीपुरा मालवीय नगर, उसके आगे तो रहता हूँ रामावतार जी। मैं जो है गोल्ड सुख के पीछे सरस्वती नगर वहीं तो रहता हूँ। राम जो है रामजीपुरा है ना, रामजीपुरा, वहाँ पर भैंसे चराई हैं हमारे छोटे भाइयों ने, खेत थे तुम्हारे। क्या? ये देखिए कछुआ, बिल्कुल कछुआ। अच्छा भैंस भैंस का तो आप जानते हो ना, भैंस। सदैव पुल्लिंग सदैव पुल्लिंग शब्द कौन सा? कछुआ। चूहा का चूहिया होता है ना तो सदैव पुल्लिंग कहाँ हुआ? और भैंस का भैंसा होता है और मुर्गा का मुर्गी होता है, दिमाग लगाओ, है ना? और कछुआ हो जाएगा। इसमें कुछ नहीं, कछुआ का कछुई नहीं होता, चूहा का चूहिया होता है, भैंस का भैंसा होता है और मुर्गा का मुर्गी होता है। हमारी मातृभाषा है, कुछ भी नहीं है इसमें, मुश्किल कुछ भी नहीं है। आ, ये देखो, निम्नलिखित में सदैव स्त्रीलिंग शब्द कौन सा नहीं है? दिमाग लगाओ, सदैव स्त्रीलिंग कौन सा है? आ, तपस्वी, तपस्विनी, सोम विष्णु, यस, तपस्विनी, तपस्वी, तपस्वी का स्त्रीलिंग कौन सा है? आ, और भैंस का क्या होता है? ये लोग इनको भैंस का क्या होता है नहीं पता है क्या? भैंस का भैंसा होता है ना, मोर का मोरनी होता है। ये देखिए, मोरनी। निम्नलिखित में सदैव स्त्रीलिंग शब्द कौन सा नहीं है? यस, बिल्कुल सही लिखा। अरे गिलहरी तो है सदैव, गिलहरी का गिलहरा नहीं होता ना, और मैना स्त्रीलिंग है, मैना का मैन नहीं होता, और कोयल का कोयला नहीं होता, लेकिन मोरनी का तो मोर होता है ना। या आप क्यों आप उत्तर देते हो? आपका उत्तर कैसे, आप, आपका नाम नहीं लेते क्या? आ, मैं तो नो नो तोता मैना, नो नो नो, तोता अलग पक्षी है, मैना अलग पक्षी है। वो बस तोता मैना दोनों एक जोड़े बना दिए हैं। ये मत समझना कि मैना तोता की स्त्रीलिंग मैना ना, मैना पक्षी अलग है और तोता अलग है। तोता की तोती अलग होती है और मैना जो मैना जो बोलती है उसका मैन अलग होता है, इसलिए दोनों अलग अलग नहीं, तोता मैना को एक पक्षी मत समझ लेना बिल्कुल। या आगे चलो, देखो मोरनी बिल्कुल सही है। आ, बस यहाँ पर हमारा ये देखो ये लाइन आ गई। इस लाइन का मतलब है कि अध्याय हमारा पूरा हो गया। अब इस अध्याय को हम लोग आगे जो टेस्ट आएगा उसमें पढ़ेंगे। बेसिक चीज हमने कर दी आपको। ऊंदरा बोलते हैं या चूहे को ऊंदरा बोलते हैं, हमारे बोलते हैं, हम तो ऊंदरा ही, हम ही बोलते थे, काय का चूहा ऊंदरा ही बोलते हैं, और ऊंदरी बोलते थे, ऊंदरा ऊंदरी। हाँ, भैंस का पाडा बोलते, अरे भैंस को पाडा बोलते हैं, भैंस का पाडा थोड़ी है, तो भैंस का भैंसा होता है। हाँ पाडा भी बोलते हैं, पाडा पाडा बोलते हैं, बिल्कुल ठीक है, भैंस का भैंसा।
पाडा बिल्कुल सही सही बोल रहे पाडा बोलते हैं, या बिल्कुल। ओके, लेकिन मानक भाषा में भैंस का भैंसा है, या या सतीश धाकड़ आप उत्तर देते हैं, और ये ये टीना आपका नाम कैसे नहीं आता? आ ही गया नहीं, टीना आ गया, T W N A Tina. और ऊंदरा रेणु कंवर बिल्कुल सब उधर ऊंदरा ही है साहब, हम ऊंदरों, हम वहीं पे है, उन्हीं बिलों से पैदा हुए हैं, उन्हीं जहां पर ऊंदरे खोदा खोदा करते थे।